हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू आई चैनल स्टडी फोर यू, सो गाई जैसा कि आज जो आपका SSE MTS का 7 जुलाई का 1st हिप्ट का एक्जाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% accurate answer के साथ जो है, इस वीडियो मैं बताऊंगा, तो देख लेते हैं कि किस परकार के जो है, आज आपके 7 जुलाई के 1st हिप्ट के एक्जाम में जो आप प्रेश्ट न पूछे गया है, उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो SSE MTS से पलपल की अप्रेट के लिए जो है, चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दिएगा, और बगल में आपको एक बैल आइकन यानि घंटे का निशान भी दिख रहोगा, तो आप उसे भी जो जरूर प्रेस कर दिएगा, तो चले विड़ो को स्टार्ट करते हैं, तो आज का आपका पहला कोशन है था कि भवाई, यह जो है किस राज्य का लोग निरिते हैं, तो देखें यह जो आपका भवाई है ना, यह राजस्थान राज्य का लोग निरिते हैं, तो राजस्थान आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोशन आपका यहां पर रहा था, टोटल रिकॉ से जो भी option में दिया होगा वो आपका correct answer होगा next question आपके आप रहा था कि in which state do gutka sick warriors use तो देखें मैं आपको बता दू कि यह जो आपका gutka है ना यह martial arts है जिसे sick warriors के द्वारा पंजाब sick warriors के द्वारा जो है इसे use किया जाता है तो पंजाब आपका यहाँ पे correct answer होगा किसी gain को दो बार अगर hit करता है ना तो बल्लेबाज को जो ए अमपायर के द्वारा out करार दिया जाता है तो out आपका यहाँ पे correct answer होता next आपका यहाँ पर रहा था कि दर्पन का जो है सूत्र पूछा गया था यानि mirror का formula पूछा गया था तो देखे mirror का जो formula होता है आपको ध्यान में रखना है तो यह लेंस का जो सूत्र होता है वो 1 by f equal to 1 by b minus 1 by u होता है तो यह lens formula भी आपको ध्यान में रखना है next को आपका यहाँ पर रहा था कि in which state is the chapter cut festival celebrated in the month of March every year यानि हर साल मार्च के महीने में जो है किस राजी के द्वार चाप्चर कुट तेवार यह मनाया जाता है तो देखे मैं आपको बता दू कि यह जो चाप्चर कुट तेवार है ना यह मिजोरम राजी के द्वारा मनाया जाता है और किस महीने में तो यह मार्च के महीने में मनाया जाता है तो मिजोरम आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट क्रोश आपका यह आप रहा था कि विच इंस्टुमेंट इस यूज़ड टू मेजर रैन फॉल यानि वर्षा को मापने के लिए जो है किस उपकरन का उप्योग किया जाता है तो देखिए वर्सा को मापने के लिए या आपका rain gauze यानि वर्सा मापी का उपकरन का परियोग किया जाता है तो rain gauze आपका correct answer होगा नेक्स्ट अप करहा था कि sleeping sickness is caused by यानि जो आपका sleeping जो बिमारी होता है यानि नींद की जो बिमारी होता है ये किसके कारण होता है तो देखिए ये जो आपका नींद की बिमारी है ये प्रोटो जोवा के कारण होता है और option में आपका प्रोटो जोवा दिया हुआ था तो प्रोटो जोवा आपका correct answer होगा नेक्स्ट आप काया पराता कि richest millennials in the world 2022 यानि फोवर्स अरपती 2022 दुनिया के सबसे अमीर लोग में जो है कौन सीट्स पर रहे हैं तो देखें मैं आपको बता दू कि फोवर्स अरपती 2022 के दुनिया में सबसे अमीर लोकों की सूची में जो सबसे पहले अस्थान पे रहे हैं या आपके Elon Musk रहे हैं तो Elon Musk आपका correct answer होगा वही सेकेंड अस्थान की मैं बात कर लू तो इस सेकेंड अस्थान पे जो आपका जेफ बैजोस रहे हैं और Elon Musk की मैं बात कर लू तो ये टेशला और अस्पेस एक्स के संस्थापक फोवर्स की सूची में पहली बार 219 बिलियन डॉलर की संपती के साथ सीट्स पर रखा गया है तो Elon Musk आपका correct answer होगा वहीं अगर 2021 का पूछ लेना तो देखें फोवर्स अरपती 2021 में दुनिया के सबसे अमीर लोग में आपके जेफ बैजोस रहे थे तो ये भी आपको ध्यान में रखना है नेक्स्ट आप कहें आप रहा था कि 2011 की जनगन्ना की अनुसार भारत का सबसे छोटा राज्य पूछा गया था तो देखें 2011 की जनगन्ना से आपके हर सिप्ट में एक प्रश्न जरूर पूछा जा रहा है तो देखे, 2011 की जो जनगन्ना हुई थी, इसमें भारत का जो सबसे छोटा राज जी रहा था, या आपका गोवा राज जी रहा था, वहीं छेत्रपल की द्रिष्टी से, सबसे बड़ा जो राज जी रहा था, या आपका राज स्थान राज जी रहा था, तो गोवा आपका correct answer ह गरीबों का अनुमान अपका खरेकट डूगा फिर कानुमान आपका क्रेक तैन्सर होगा और मैं आपको इसके important facts से ये बता दू कि पंडित सुरेश डी टेंदूलकर की अध्यस्ता में इस से निर्यात समू का गठन जो है 2005 में किया गया था तो ये भी आपको ध्यान में रखना है और यहां से एक प्रेश्ण और बनता है कि टेंदूलकर समीती ने अपना report जो है कब प्रस्तूत किय था तो देखे टेंदूलकर समीती ने जो है 2009 में अपनी report को जो है प्रस्तूत किया था तो ये fact भी आपको ध्यान में रखना है इसके अलावा अन्य समीती की बारे में जान लीजे जहां से आगे के सिप्टों में आप से पूछे जा सकते हैं जैसे कि PK मोहंती समीती का गठन ये जो है किसके लिए किया गया था न्यूकती तो देखे PK मोहंती समीती का जो गठन है न ये भारते नीजी छेतर के बैंकों के लिए वर्तमान स्वामित दीसा निर्देश और कॉपरेट सरंच्रा की समिच्छा करने के लिए इसकी न्यूकती की गई थी वहीं आबिद हुस सुधार के लिए किया गया था भगवती समीती का पात कर ले तो बेरोजगारी और लोग कल्यान के लिए किया गया था सीवराज समीती का अगर पूछा जाए तो ये आपका क्रिशी नीती के लिए किया गया था रंग राजन समीती का अगर पूछा जाए तो ये आपका बैं आपको ध्यान में रखना है, नेक्स्ट कोशन आपको यहां पर रहा था कि अनुछे 43B, यह किसमें जोड़ा गया था, जहां पर आपको फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज और DPSP दिया हुआ था, तो देखें मैं आपको बता दू कि राज जी के नीती नि युद्ध, यह कब और किन के मद्ध लड़ा गया था, तो देखें मैं आपको बता दू कि भकसर का जो युद्ध है यह आपका 22 अक्टूबर 1764 को, भकसर के ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी और मुगल समराट साह आलम दित्धे, आवत के नवाब सिराजु दोला और बं कंपनी के सामने आत्म समर पर कर दिया था, तो यह फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है, इसके अलाब आपका पलासी का युद्ध भी पूछा गया था, तो देखें पलासी का जो युद्ध है यह आपका 2357 को मुरसीदाबाद के दच्छिन नदिया जिले में, गंगा न पलासी के युद्ध में, ब्रिटी सेना का नेतितो किस ने किया था, तो यह रॉबर्ट कलाइब कर रहे थे, और दूसरी और सिराजु दोला की शेना का जो नेतितो है ना, यह तीन सेना पतियों ने किया था, मीर जाफर, यार लतिफ खान और रैदूर लफ ने किया था, त तो देखे भोजन का जो अवसोसन है ना, यह आपका स्मॉल इंटेस्टाइन, यानि छोटी आथ में होता है, नेक्स्ट आपका यह आप रहा था कि रेड लाइट ऑन बोर्ड अभियान, यह जो किस राज्जी के द्वारा लागू किया गया है, तो देखे यह जो आपका रेड लाइट ऑन बोर्ड अभियान है ना, यह आपका दिल्ली राज्जी के द्वारा लागू किया गया है, तो दिल्ली आपका करेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोश है आपका रहा था कि हरी परसाद चौरसिया, यह जो किस वाद यह अंतर से संबंदी था है, तो देखे हरी परसाद चौरसिया का जो संबंद है ना, यह बासुरी वादक से है, तो बासुरी वादक आपका करेक्ट एंसर होगा, बात कर ले अन्ने फेमस परसनेलिटिस के बारे में, जो कि वासुरी वादक से संबंदी था है, जैसे कि ससांक सुब्रमन्यम, राकेश चौरसिया, इन रमानी, रोनु मजुमदार, पन्नालाल घोष, परवीन कांड खिंडी, रगुना सेट, इन सबों का जो संबंद है ना, यह वासुरी वाद ही अंतर से है, यहां से सियाच अ जैसल में पूछा गया था, कि पन्नालाल घोष का जो संबंद है यह किस से है, तो यह बासुरी वादक से है, नेक्स्ट अप कहें हम रहा था, कि खजुराओं मंदीर का निर्मान, यह जो किस वास्तु कला पर आधारी था, तो देखें, खजुराओं मंदीर का जो निर्मान गया था, तो देखें, खजुराओं मंदीर का जो निर्मान है, यह आपका चंदेल सासको के द्वारा करवाए गया था, और यह जो आपका नागर, वह इरोटिक असकल्प्चर के बेज़ पर आधारी था, तो नागर सैली आपका यहाँ पर करेक्ट टैंसर होगा, बात कर ल जनसंख्या घनत हो जो है, सौव रेक्ति प्रतिवर्ण किलोमेटर से कम रहा था, तो देखें, मैं आपको उदादू कि दो, 2011 की जन गनना के अनुसार, तीन चार ऐसे राज्ये थे जिसका जनसंख्या घनत हो जो है, सौव यह प्रतिवर्ण किलोमेटर से कम रहा था और campus किलो मीटर रहा था सिक्कीम मिजोरम अनवान वन इको बार इन सभी राज्यों या फिर यूटी का जो जनसंक्या घनत हो है ना यह सौव वैक्ति प्रति वर्ग किलो मीटर रहा था तो इन में से जो भी आप्सन में दिया होगा वह आपका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट अप क भारत में राष्ट पदी चुने जाने की न्यूनतम आयू पूछी गई थी तो देखे अगर आपको भारत का राष्ट पदी बनना है तो आपका जो न्यूनतम आयू है ना वो 35 वर्स होना चाहिए तो 35 वर्स आपका करेक्ट एंसर होगा वहें किसी भी राज्य का राज्य बनने का जो न्यूनतम आयू है ना यह 35 वर्स होना चाहिए राजřिस्च سबा के सदश्चे बनने के लिए 30 वर्स की आयू होना चाहिए विधान सबा GPU होना चाहिए तो यह festival आपको ध्यान में रखना है next question है आपका यहाँ रहा था कि भगत सिंग वा भटगेश्वर दत ने केंद्रिय एंसेंब्ली पर बंब कप फेका था तो देखें भगत सिंग और भटगेश्वर दत के द्वारा 8 Epral 1929 को केंद्रिय एंसेंब्ली पर बंब फेका गया था तो 8 Epral 1929 आपका correct answer होगा next step का यहाँ रहा था कि किसी जीव के द्वारा खादे सामगरी का विघटन सरीर के बाहर किया जाता है तो यह आपका east के द्वारा किया जाता है तो east आपका correct answer होगा एक question आपका यहाँ पर रहा था कि 2022-23 के budget में कितने लोगों को जो है आपका jobs देने का लच्छे रखा गया है जहाँ पर option में आपका 40 लाग 20 लाग ऐसे option दियावा था तो देखें मैं आपको बता दू कि 2022-23 के budget में 20 लागों को जो है jobs देने का लच्छे रखा गया है तो 20 लाग आपका यहाँ पर correct answer होगा तो इतने question जो है आज मुझे बच्चो के दारा मिले है जो कि 100% real और authentic है तो अगर वीडियो अच्छे लगे हो तो वीडियो को जो है like जरू कर दिजेगा चैनल पर अगर नए है तो इसी तरह का real content पाने के लिए जो है चैनल को subscribe जरू कर दिजेगा तो मिलते हैं next video अंतर तक thank you all the best